Hello friends, welcome to Gyaanadda presents the Hindu analysis analysed in Hindi. आज है तेईस अप्रैल 2020 और आज हम द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के साथ में लौटे हैं, तो उनके बारे में चर्चा करेंगे। पर उससे पहले वीडियो को आगे बढ़ाएँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आज आए हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो आज pre retirement judgement and the post retirement jobs की बात की गई है कि जिस तरीके से संविधान के हमारे जो हमारे जो देश है उसके तीन पहलू मुख्य पहलू होते हैं, executive, legislature and the judiciary, न्यायपालिका, कार्यपालिका और जो विधायिका होती है। इन तीनों के सेपरेशन ऑफ पावर्स की बात की गई है कि किस तरीके से हमारी न्यायपालिका पे हस्तक्षेप हो रहे हैं और उनका जो रिटायरमेंट के बाद है वो किस तरीके से कहाँ पर सेवानिवृत्ति, जो सेवानिवृत्ति के बाद में कार्य कर रहे हैं। तो हाल ही में एक बात अभी सामने आई है कि हमारे संविधान को एक उच्च स्तर पर न्यायपालिका को रखा गया था ताकि किसी भी हस्तक्षेप को ना देखते हुए वह अच्छे से कोई भी फैसले को कर सके और किसी भी लालच में ना आकर या आगे की अपने भविष्य की ना सोचते हुए सीजीआई जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं वो क्लियर जो ट्रांसपेरेंट जो डिसीजन है वो ले सकें। इस तरीके के यहाँ पे बात की गई। तो संविधान के भाग पाँच के अध्याय चार में सुप्रीम कोर्ट से संबंधित बातें बताई गई हैं और साथ ही साथ में भाग छः के अध्याय पाँच में उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट होते हैं उनके बारे में बताई गई है। न्यायाधीशों का वेतन और सेवानिवृत्ति की जो आयु है उनकी स्वतंत्रता की सुरक्षित रखने के लिए गारंटी दी जाती है। साथ ही साथ में उन्हें अनुच्छेद एक सौ चौबीस चार और दो सौ सत्रह एक बी के तहत महाभियोग के माध्यम से आसानी से नहीं हटाया जा सकता। ये देखिएगा, ये बहुत अच्छे से आप देख सकते हैं यहाँ पर जिस तरीके से ये लिखा हुआ है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि ये हमारे पॉलिटी के बेस से भी अगर देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ये आर्टिकल्स आपको याद नहीं करने हैं, बस आप दो तीन बार किसी चीज़ से लिंक करके पढ़ेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएँगे। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आगे क्या बात है, फिर आगे इस तरीके से साथ में अभी क्या मामला आया सामने, इस पर चर्चा की गई है कि रंजन गंगोई जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, ex former chief justice of India Ranjan Gogoi साहब, उन्होंने क्या किया, उनको ऑफर मिला कहाँ कहाँ के लिए, राज्यसभा की सीट के लिए नॉमिनेट कर लिया गया। तो उस पर चर्चा की गई है इस आर्टिकल में कि अभी कुछ टाइम पहले एक जो गवर्न जो सीजीआई थे तो उनको गवर्नर बनाया गया एक राज्य का, केरल के। और साथ ही साथ में अब कुछ दिन बाद में और एक मामला आया जिसमें जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे उनको राज्यसभा की सीट में नॉमिनेट कर लिया गया है। तो लेकिन न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच स्पष्ट सीमांकन धुंधला सा हो गया है हालाँकि, क्योंकि कई न्यायाधीशों ने सरकार द्वारा प्रस्तावित पदों को स्वीकार करना शुरू कर दिया। अब हुआ क्या कि जो सरकार ऑफर देती है किसी को, जो सरकारी पद है उनके लोभ में आकर कहीं ना कहीं ये लोग दोबारा से इस चीज़ों को, इसको एडॉप्ट करने लगे, दोबारा से क्या इसको एडॉप्ट करने लगे हैं। तो इस तरीके की बात यहाँ पे की गई। कुछ साल पहले भारत की, जैसे अभी मैंने बताया कि जो एक मुख्य न्यायाधीश थे उनको भाजपा सरकार के द्वारा गवर्नर के पद की नियुक्ति करवा दी गई और साथ ही साथ में यहाँ पर सीजीआई जो रंजन गंगोई थे उनको राज्यसभा सीट के लिए नामांकित कर लिया गया, नामित कर लिया गया। और सीजीआई के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान अब हुआ क्या कि जस्टिस गंगोई ने काफ़ी सारे फैसले लिए जो कि क्या थे, अयोध्या से रिलेटेड थे, अयोध्या केसेस से रिलेटेड और राफेल डील। तो इन सब में ये जो इनका डिसीजन था ये किसके फेवर में था, ये जो सत्ता में पार्टी थी उसके फेवर में था। तो ऐसा माना जाता है, ऐसा माना जा रहा है कि शायद ये उनकी आगे की जो अपनी भविष्य के लिए प्लानिंग थी उसका एक जरिया था, इसका केस का एक हिस्सा था। तो इस तरीके से बात यहाँ पे की जा रही है। फिर आगे देखते हैं आगे क्या इसका क्या बात की गई है। तो 2013 में जो हमारे पूर्व केंद्रीय मंत्री थे अरुण जेटली जी, वो वरिष्ठ अधिवक्ता भी थे, तो उन्होंने ये बात कही थी कि हमें ही इनके बारे में सोचना चाहिए कि अगर ये जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या कोई भी सरकारी पदों पर नियुक्त हैं उनके बारे में रिटायरमेंट के बाद में कुछ ना कुछ उनके लिए हमें करना चाहिए, ऐसा कुछ नियम बनाने चाहिए, क्योंकि कुछ ही लोग जो अपवाद के रूप में है महान भाव लोग, वही लोग हैं महापुरुष जो बाकी किसी भी सरकारी कामों में ऐसे दोबारा से जाना पसंद नहीं करते हैं, सरकारी पदों पर जाना पसंद नहीं करते हैं इन सभी सेवानिवृत्ति के बाद में। पर अधिकतर लोग आज की डेट पे हम देख रहे हैं कि सब ये सारे जो पद हैं उसको ग्रहण करना चाहते हैं और नॉमिनेट हो जाते हैं। तो इस तरीके की बात यहाँ पे की गई, क्योंकि अगर उनका कहना था अरुण जेटली साहब का कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वह खुद अपने तरीके से अपनी जो प्लेस है, अपनी जगह है वो बनाना चालू कर देंगे अपने रिटायरमेंट के बाद में, तो वह ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा नुकसान साबित हो सकती है। तो सेवानिवृत्ति के बाद को नौ, की नौकरी की इच्छा सेवानिवृत्ति के पूर्व निर्णय को भी प्रभावित कर देती है। अब जैसे कि अभी माना जा रहा है कि जो अयोध्या केसेस हुए, जो राफेल डील के केसेस हुए, वह क्या थे, वह सेवा रिटायरमेंट के बाद का जो डिसीजन जो होना था, फ्यूचर प्लानिंग उनकी थी, उसने क्या इफेक्ट कर दिया। ऐसा बोला जा रहा है कि उसने जो पहले के डिसीजन थे, रिटायरमेंट से पहले के डिसीजन, उसको भी इफेक्ट किया। तो संविधान के अनुच्छेद अस्सी तीन के के तहत क्या होता है, केवल राज्यसभा के सदस्यों के रूप में किसको नॉमिनेट किया जा सकता है, या तो वो साहित्य, विज्ञान, कला और सामाजिक सेवा इन सभी में हो। और कितने लोगों को राज्यसभा में नॉमिनेट किया जा सकता है ये भी बता दें हम, बारह लोग जो होते हैं उस उन बारह लोगों को बारह लोगों को नॉमिनेट किया जा सकता है राज्यसभा में प्रेसिडेंट के थ्रू।
और अनुच्छेद अस्सी तीन के तहत ये बात कही गई है, आर्टिकल एट्टी थ्री के, आर्टिकल एट्टी क्लॉज थ्री के तहत, ठीक है। तो इस तरीके का ये आर्टिकल था। इसमें जो बात की गई है कि हमें जॉब्स रिटायरमेंट से पहले और जॉब प्री रिटायरमेंट और जॉब के बारे में सोचना चाहिए इन लोगों के। तो चलिए आगे देखते हैं आगे का आर्टिकल क्या है। आगे का आर्टिकल स्क्रिप्ट ऑफ यूनिटी, जो हमारे मोदी जी ने यहाँ पर हालात देखते हुए, भारत देश के हालात को देखते हुए कुछ एड्रेस किया है कि जो हमारा कोरोना वायरस अभी यहाँ पर फैला हुआ है हमारे देश में, वह क्या हो रहा है, किसी की जाति रंग भेद के आधार पर वो नहीं देखता है कि नहीं ये काला है ये गोरा है या इंग्लिश बोलने वाला है या हिंदी बोलने वाला है, इसने ये गांव का ये शहर का, इस तरीके से कोई नहीं देखता है ये इसको। यह हर किसी को लगेगा अगर वह कोई भी सावधानी नहीं बरतेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से बात की उन्होंने कोविड नाइन्टीन चुनौती के लिए कुछ वर्गों की प्रतिक्रिया को स्पष्ट सांप्रदायिक भटकाव की आलोचना की पृष्ठभूमि के खिलाफ बात की है। उन्होंने कहा है कि जो कुछ लोग इस तरीके की बात कर रहे हैं कि अलगाव का पैदा कर रहे हैं, सांप्रदायिक अलगाव पैदा कर रहे हैं, कम्युनलिज्म की बात कर रहे हैं, उनके लिए खरे तौर पर उन्होंने बात की है कि यह चीज़ें गलत हैं। अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिका के जो अमेरिका ने है उसने भी काफ़ी सारी बातें कही थी, हस्तक्षेप किए, पर इन्होंने इसको एक्सटर्नल अफेयर्स जो इंटरनल अफेयर्स है इसके तहत मना कर दिया कि बाहरी हस्तक्षेप हम नहीं सहेंगे, ये एक्सटर्नल इंटरफेरेंस की कोई ज़रूरत नहीं है, ये हमारे देश का मामला है, हम इसको संभाल लेंगे। लेकिन फिर जैसा कि उन्होंने कहा कि वायरस के खतरे ने सीमाओं को अप्रासंगिक बना दिया, मरीजों के प्रति धार्मिक भेदभाव की खबर आई है। काफ़ी ज़्यादा भेदभाव की खबर आ रही है मरीजों के प्रति कि वो मुस्लिमों के कारण फैल रहा है, वो हिंदुओं के कारण फैल रहा है या किसी के कारण भी फैल रहा है। तो इस तरीके की बातों से बचना चाहिए और जो है अभी कंडीशन चल रही है हमारे देश में उसको हमें एक साथ एकजुट होकर दूर करना चाहिए, ना कि हमको समाज में सांप्रदायिक भेदभाव पैदा करके इस चीज़ को हम नहीं लड़ सकते, जीत सकते हैं। तो भारतीय डायस्पोरा के एक जो मुखर तबके के जो लोग आते हैं उसमें से क्या हुआ कि जो संयुक्त अरब अमीरात था उसने इन सब चीज़ों को किस तरीके से लिया, इस्लामोफोबिया के रूप में देखा गया वहाँ पर यूएई में, यू अरब अमीरात जो है वहाँ पर इस्लामोफोबिया के रूप में देखा गया। और आगे यहाँ पे हुआ क्या कि इस तरह से ओजपूर्ण डिजिटल व्यवहार को देखते हुए निर्विवाद रूप से चलते हैं। यहाँ पर हमारे यहाँ पे तो जो ये सारी चीज़ें जो सांप्रदायिक भेदभाव के मामले होते हैं ये बड़े डिजिटल रूप से बहुत प्रचार प्रसार के साथ में सोशल मीडिया में और नॉर्मल जो मीडिया होती है हमारी इसमें काफ़ी निर्विवाद रूप से चलते रहते हैं, बहुत लंबे टाइम तक खींचा जाता है। लेकिन यहाँ पर इनके तुरंत रिएक्शंस लिए गए। अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इस यहाँ पर हेटिंग की हेट की बात कर रहा है, कुछ भी हेट स्पीच दे रहा है, तो उसको उसके ऊपर कड़े एक्शंस लिए गए, उसको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। इस तरीके से यहाँ पर संयुक्त अरब अमीरात में रिएक्शंस दिए गए, एक्शंस लिए गए।
और घृणित सामग्री पोस्ट करने पर फिर क्या होता है कि यहाँ पर सांप्रदायिक साजिश के रूप में महामारी की कहानी, इसमें सबसे ज़्यादा रोल यहाँ पर जो डिजिटल मीडिया, जो सोशल मीडिया, ये तो प्ले करती करती है, लेकिन इसमें एक मुख्य रोल जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, ये हमारी इंडिया की जो मीडिया है, जो न्यूज़ वगैरह जो मीडिया चल रही है, उसका भी काफ़ी बड़ा योगदान रहता है इस चीज़ में को फैलाने में, क्योंकि वो टीआरपी के चक्कर में और अपने न्यूज़ को बढ़ाने के चक्कर में काफ़ी ज़्यादा इन सारे मैटर्स को खींच देती है, जिससे बहुत ज़्यादा आक्रोश फैल जाता है लोगों के बीच में। और ये सारी चीज़ें सोचने वाली बातें हैं कि हमें इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए और अभी हमको इस महामारी से बचने के लिए एक साथ एकजुट होकर इससे लड़ना चाहिए, ना कि हमें सांप्रदायिक भेदभाव को पैदा करके और ज़्यादा कठिनाइयाँ बढ़ानी चाहिए। तो ये सा ये जो थे ये आर्टिकल्स हमारे द हिंदू एनालिसिस में चर्चा में थे आज। आशा करते हैं आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों को ये सारी चीज़ें पहुँचे और उस, उनको हेल्प हो, और सब्सक्राइब कर ज़रूर करें। Thank you.